आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहाँ पे मैं आज की इस वीडियोस में बात करने वाला हूँ आपका SSC JE का जो एग्ज़ाम्स हुआ 9, 10 और 11 अक्टूबर को, उसको लेकर यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपका कई सारे लोगों का सवाल आ रहा है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ इसका क्या हो सकता है, तो उसके बारे में हम लोग जो है चर्चा यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है, तो आपको पता है कि सिविल का जो टोटल सीट्स है SSC JE में वो एक हज़ार पंचानवे सीट अप्रॉक्स जो है आपका है। अगर आप ऐड करेंगे सारे डिपार्टमेंट, अलग-अलग डिपार्टमेंट के सीट को जोड़ेंगे तो SSC JE में सिविल का जो है एक हज़ार पंचानवे सीट जो है आपका है। तो इस सीट के अनुसार अगर बात किया जाए आपका, तो आपका यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकता है यूआर का वो एक सौ सात प्लस माइनस वन पॉइंट फाइव या फिर आप अप्रॉक्सीमेटली एक सौ दस से एक सौ पंद्रह तक जो है आप लेकर चल सकते हैं। और ओबीसी का जो कट ऑफ है इसका अगर बात किया जाए तो 105 प्लस माइनस वन पॉइंट फाइव या फिर इसको एक सौ पाँच से एक सौ दस तक आप लेकर चल सकते हैं। ई डब्ल्यू एस का जो कट ऑफ है छियानवे प्लस माइनस तीन, इसका अगर और रेंज अगर बात किया जाए तो छियानवे से आपका जो है एक सौ तीन तक आप कट ऑफ इसको लेकर चल सकते हैं। वही एस सी एस टी का जो कट ऑफ है लगभग अप्रॉक्सीमेटली सेम होता है। ठीक है, तो जो कि आपका 94 से लेकर आप जो है नाइन्टी फोर टू नाइन्टी सिक्स या नाइन्टी सेवन आप इसका कट ऑफ लेकर जा सकते हैं। हो सकता है और कम भी जाए, कोई भी एक्सपेक्टेड आप कट, मतलब इसी के आसपास इसके रेंज में अगर आपका नंबर आ रहा है तो आपका डेफिनेटली सिलेक्शन मतलब फर्स्ट पेपर जो है आपका निकल जाएगा, है ना। उसके बाद सेकंड पेपर आप दीजिए, सेकंड पेपर में आप अगर आपका होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो फिर तो भाई आप समझ ही सकते हो कि क्या होगा। ठीक है, बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। अगर कोई और सवाल रहेगा तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। Thank you.